Namaskar doston, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Jio pos plus के बारे में, कैसे हम जियो का रिटेलर बन सकते हैं और कैसे हमें Jio pos plus के आईडी और पासवर्ड मिलेगा, और अगर हमको Jio pos plus के आईडी और पासवर्ड मिल जाता है तो हम कौन कौन से काम कर सकते हैं, इसके बारे में इस वीडियो में डिटेल में बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपको Jio pos plus के आईडी मिल जाता है तो आप सिम एक्टिवेट कर सकते हैं, सिम पोर्ट कर सकते हैं। Jio pos lite में लगभग चार परसेंट का कमीशन मिलता था रिचार्ज करने पर, लेकिन Jio pos plus में आपको छः परसेंट का कमीशन मिलता है। Jio pos plus की आईडी आपको दो तरीके से मिल सकता है। पहला तरीका है ऑफलाइन और दूसरा है ऑनलाइन। ऑफलाइन तरीके से आईडी लेने के लिए आपको जियो ऑफिस जाना है और वहाँ के डिस्ट्रीब्यूटर से आपको रिक्वेस्ट करना है retailer आईडी के लिए। तो वो क्या करेगा कि आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई करेगा, आपका शॉप है या नहीं है, वो आपके शॉप पर एक बार विजिट करेगा। उसके बाद आपको Jio pos plus की आईडी बनाकर दे देगा। Jio pos plus के आईडी लेने के लिए आपको एक भी रुपए का चार्ज नहीं देना पड़ेगा, लेकिन आपसे एफिडेविट जरूर मांगेगा, क्योंकि बिना एफिडेविट के आप जियो का रिटेलर नहीं बन सकते। और दूसरा तरीका है ऑनलाइन। अगर आप Jio pos plus के एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर सिर्फ लॉगिन का ऑप्शन दिखाएगा, रजिस्टर का ऑप्शन नहीं दिखाएगा। Jio pos plus के आईडी लेने के लिए Jio pos lite ID को ही अपग्रेड करना पड़ता है Jio pos plus में। अगर जिनके पास Jio pos lite की आईडी नहीं है वो पहले जाकर आईडी बनवा ले, या फिर ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे एक वीडियो है, वो वीडियो देखकर आप आईडी बना सकते हैं आसानी से। अगर आप ऑफलाइन तरीके से आईडी बनवाते हैं तो आपको Jio pos lite में रजिस्टर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
तो यहाँ पर हम Jio pos lite application को ओपन कर चुके हैं। नीचे आने पर यहाँ पर आपको अपग्रेड का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ढेर सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आप अगर एक्टिवेशन एंड डिवाइस पार्टनर को सेलेक्ट करते हैं तो आप सिम एक्टिवेट कर सकते हैं, पोर्ट कर सकते हैं और डिवाइस सोल्यूशन भी कर सकते हैं, यानी कि जियो फ़ोन को एक्टिवेट भी कर सकते हैं। अगर वहीं अगर आप रेजिडेंस पार्टनर सेलेक्ट करते हैं तो ये जितने भी काम हैं सबको आप कर सकते हैं और सिम को डिस्ट्रीब्यूट भी कर सकते हैं, सारा काम आप कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे सिर्फ एक्टिवेशन पार्टनर सेलेक्ट करते हैं तो आप सिर्फ सिम एक्टिवेट कर सकते हैं, पोर्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर एक्टिवेशन एंड डिवाइस पार्टनर को सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद प्रोसीड पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपका जो डिटेल्स रहेगा वो थोड़ा सा ले लेगा, यानी कि नेम और ईमेल आईडी। उसके बाद यहाँ पे इंडिविजुअल ही रहेगा। तो उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे पेन नंबर डालना है। तो यहाँ पर पेन नंबर डालना है पहले। पेन नंबर डालने के बाद यहाँ पे वैलिडेट पे क्लिक करना है। तो ऊपर आपको लिख कर आ जाएगा पैन वैलिडेट सक्सेसफुली। उसके बाद नीचे आना है और यहाँ पे टेक पिक्चर पे क्लिक करना है। तो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पर कैप्चर कर लेना है।
उसके बाद यहाँ पे डन करना है। तो आपका यहाँ पे पैन कार्ड अपलोड हो चुका है। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन मिलेगा इंटर बैंक डिटेल्स, तो इस पर क्लिक करना है। तो सबसे ऊपर आपको ऑप्शन मिलेगा कैंसल चेक अपलोड करने का। अगर आपको पता नहीं है कि कैंसल चेक कैसे बनाया जाता है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं वीडियो। तो इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको कैंसल चेक का फॉर्मेट दिख जाएगा, किस फॉर्मेट में इसको अपलोड करना है। यहाँ पर जे पी जी पी एन जी format में इसको अपलोड करना है। तो ये अपलोड हो चुका है। और यहाँ पर तीन सौ के बी से ज़्यादा और दो एम बी से कम का फाइल होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर बैंक डिटेल्स को फिल करना है। तो यहाँ पर अपना बैंक सेलेक्ट कर लेना है। तो मेरा यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा है, तो सबसे नीचे आना है, ये बैंक ऑफ बड़ौदा, इसको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर अकाउंट नंबर डालना है, दोबारा से अकाउंट नंबर को कंफर्म करना है। उसके बाद यहाँ पर अकाउंट होल्डर नेम टाइप करना है। उसके बाद यहाँ पर I F S C code डालना है। उसके बाद यहाँ पर सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट बटन को क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको आधार कार्ड को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे आधार नंबर डालना है। आधार नंबर यहाँ पे डालने के बाद नीचे आना है और यहाँ पे टेक पिक्चर पे क्लिक करना है फ्रंट साइड का। उसके बाद इसको नीचे करना है और बैक साइड के फोटो को भी अपलोड कर देना है। उसके बाद यहाँ पर सबमिट पे क्लिक करना है। तो उसके बाद आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है प्रूफ ऑफ एड्रेस के लिए, तो यहाँ पर आपको same same as Aadhaar card पे क्लिक कर देना है। उसके बाद अगर आपका एड्रेस और दुकान का एड्रेस सेम है तो यहाँ पर इस बटन को क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर है proof of identity, PAN card है उसी का देना चाहते हैं तो यहाँ पर इसको क्लिक करना है। अब अब आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पे अगर आपके पास जी एस टी नंबर है तो यहाँ पर एंटर करें। तो यहाँ पर हम मेरे पास जी एस टी नंबर नहीं है तो मैं इसको छोड़ देता हूँ। उसके बाद अगर आप पहले से कस्टमर है तो यहाँ पर पी आर एम I D डालें, तो हम यहाँ पर कस्टमर नहीं है तो इसको हटा देते हैं। तो उसके बाद यहाँ पे नीचे है एफिडेविट अपलोड करने का, तो ये मैंडेटरी है, आपको करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर अगर आपके पास एफिडेविट नहीं है तो आप अपने रजिस्ट्री ऑफिस से जाकर बनवा लें। तो यहाँ पर अपलोड एफिडेविट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके फाइल में जहाँ भी रखे होंगे वहाँ से एफिडेविट को लेकर अपलोड कर देना है। तो अब ये हो चुका है। इसके बाद जब आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपका एप्लीकेशन सबमिट सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद आपको कुछ दिनों का वेट करना है। डिस्ट्रीब्यूटर क्या करेगा कि आपके डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करेगा, उसके बाद आपके शॉप पर विजिट करेगा और आपको एक आईडी बनाकर दे दिया जाएगा।